तो गाइस कैसे हैं आप, सभी का स्वागत है। तो चलिए बात कर लेते हैं मंडे के दिन किस तरीके से बाज़ार ओपन हो सकता है। देखिए सबसे पहले तो अगर हम बात करें तो अभी देखिए जो हमारा क्लोजिंग हुआ है वो ऑलमोस्ट इस जगह अगर हम बात करें तेईस बाईस पॉइंट आपका नीचे की साइड आपका नेगेटिव में क्लोजिंग हुआ, कोई बात नहीं है। उसके पहले अगर हम बात करते हैं तो लगातार हमको पॉजिटिव ही इस जगह क्लोजिंग देखने को मिली। साथ ही साथ में जो मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर बात किया था कि बाज़ार में देखिए जो FYERS का डेटा है, जो आपका DIS का डेटा है, जो अमेरिकी मार्केट में बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, उसकी हमने बात किया था। गैप अप के बाद किस तरीके से काम करना है, नीचे कहाँ पर सपोर्ट था, बिल्कुल बाज़ार उसी तरीके से। बस देखिए मार्केट में दो ही चीज़ें हैं मेरे ख्याल से, एक तो बस आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पता हो, आपका साइकोलॉजी बिल्कुल सही हो मार्केट के अंदर, तो मार्केट आपको पैसा बना के देगा। प्लस इस जगह अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे देखिए जो आपका निफ्टी का चार्ट है, अब निफ्टी के चार्ट को आप ध्यान से देखिए कि यहाँ पे हो क्या रहा है, ठीक है। क्योंकि अभी मैं इस जगह बहुत सारे कमेंट पढ़ रहा था और कमेंट में दो तीन बातें बहुत ज़्यादा, एक क्या है नेगेटिव बातें इतनी ज़्यादा आ जाती है ना बाज़ार के अंदर कि वो पूरा काम ख़राब कर देती है। अब आप मुझे बताइए कि जो नीचे वाला जो आपका लेवल था, ठीक है, ये वाला जो प्राइस ये कैंडल का ऑलमोस्ट आपका चौबीस हज़ार आठ सौ चालीस, ठीक है, यहाँ से इसने तेज़ी दिखाया और ऊपर की साइड आपका पच्चीस हज़ार पच्चीस हज़ार चार सौ, ठीक है, इतना हमको तेज़ी देखने वाला। अब इतना बड़ा जब ये कैंडल बना है, ठीक है, आपका इतना बड़ा कैंडल बना है और इस कैंडल के नीचे ऐसा नहीं है कि सीधे आपका ये गैप के साथ ओपन हो गया था या गैप गैप अप ओपन हुआ था, ऐसा नहीं है। ये कैंडल बना था तो इसके नीचे देखिए बिक है, यानी इसका लो भी है, इस कैंडल का हाई भी है, इसका आपका क्लोजिंग भी है और इसका ओपनिंग भी है, ठीक है, इसका क्लोजिंग भी है ऊपर की साइड, यानी सब कुछ है कैंडल के अंदर जो एक कैंडल के अंदर होना चाहिए। उसके बाद जो दूसरा कैंडल बना है इसमें अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए इसका बॉडी है, इसका लो है लेकिन इसका हाई नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये गैप के साथ ओपन हुआ था, ठीक है। अब हमको कहाँ पे क्लोजिंग मिला है जो कि आपका पच्चीस हज़ार तीन सौ पचपन या पचास के समथिंग आप मान लीजिए, ये हमको क्लोजिंग देखने वाला। अभी जो हमारा वॉल्यूम था अच्छा वॉल्यूम था, लेकिन उसके बाद जो वॉल्यूम हमारा बना वो छोटा वॉल्यूम है। देखिए यहाँ पे जो बाइंग का वॉल्यूम था वो बड़ा था, सेलिंग का जो वॉल्यूम है वो इसके ऊपर ब्रेक नहीं कर पाया है, ठीक है। अब चलिए चार्ट पे अपन फिर से आ जाते हैं। चार्ट पे आप देखिए यहाँ पे आपको क्या क्या चीज़ें दिखाई दे रही है। जब हमको चार तारीख को यहाँ से सेलिंग देखने को मिला था, अच्छा खासा सेलिंग आया, यहाँ पे जो पैसा बनाया वो सेलर ने बनाया और नीचे की साइड आपके बायर एक्टिवेट थे।
एक अच्छी तेज़ी हमको देखने को मिली। तेज़ी देखने के बाद इसी लेवल से हमको यहाँ पे सेलिंग देखने को मिला, ठीक है। फिर आपके देखिए अब जो सेलिंग देखने को मिली ना, वो बिल्कुल जो आपके नीचे की साइड जो बायर थे बिल्कुल वहाँ तक नहीं आए, यानी इसमें गैप था। यहाँ से ही बायर आपके एक्टिवेट हुए और दो बजे के आसपास हमको ये तेज़ी देखने को मिली, ठीक है। लेकिन अभी जो तेरह तारीख का बाज़ार था ना, ये आपका पूरा सेलर का बाज़ार था। यानी यहाँ पे हुआ क्या कि पहले तो बाज़ार देखिए आपका अच्छा खासा ओपन हुआ, लेकिन यहाँ पे जो पंद्रह मिनट की कैंडल है, ये वाला जो कैंडल है, देखिए ये पंद्रह मिनट का कैंडल आपको देखने को मिलेगा। इस पंद्रह मिनट की कैंडल को बाज़ार ने ना नीचे की साइड ब्रेक किया और ना ही आपका ऊपर की साइड ब्रेक किया। प्लस इस कैंडल का जो हाई था ना, वो ऑलमोस्ट आपका पच्चीस हज़ार पच्चीस हज़ार चार सौ चालीस के समथिंग था, लेकिन इसने जो काम किया है पूरी रेंज में वो आपका ऊपर पच्चीस हज़ार चार सौ और नीचे की साइड अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपका जो कि ऑलमोस्ट था आपका पच्चीस हज़ार तीन सौ, वो भी किस कैंडल का, इस कैंडल था। बाकी ये तो बिल्कुल छोटे ही रेंज में काम करता हुआ दिखाई दिया। अब हम क्या करके चल सकते हैं, अगर ये पच्चीस हज़ार चार सौ के ऊपर निकलता है, यानी ये इस कैंडल के ऊपर ब्रेकआउट कर देता है, क्योंकि देखिए इसने समय तो बिता दिया है और जो आपका एक अच्छा खासा कैंडल बनाता तो यहाँ पे बायर भी एक्टिवेट है। तो अगर ये पच्चीस आपका पच्चीस हज़ार चार सौ के ऊपर अगर ये निकालता है पच्चीस हज़ार चार सौ के ऊपर, तो फिर आप ये समझ के चलिए इसमें एक और तेज़ी हमको देखने को मिलेगी, जो आपका पच्चीस हज़ार चार सौ चालीस, फिर आपको पच्चीस हज़ार पाँच सौ, फिर आपका पच्चीस हज़ार पाँच सौ पचपन और फिर आपका पच्चीस हज़ार छः सौ तक हम इसमें अपसाइड देखने को दिखाई दे सकते हैं, ठीक है। अब देखिए ऐसा क्यों लग रहा है, क्योंकि देखिए FYERS का डेटा आप जब आप देखोगे FYERS का डेटा और DIS का डेटा, तो यहाँ पे हो क्या रहा है कि देखिए 9 सितंबर को यहाँ पे FYERS ने बाइंग किया और ये शुरुआत थी FYERS की, उसके पहले ये सेलिंग कर रहे थे, ठीक है। एक हज़ार एक सौ सत्तर करोड़, फिर आपका दो हज़ार दो सौ अस्सी करोड़, फिर आपका एक हज़ार सात सौ पचपन करोड़, फिर सात हज़ार सात हज़ार की खरीदारी, जो खरीदारी नहीं कर रहे थे फिर उन्होंने सात हज़ार छः सौ नब्बे करोड़ के आसपास, फिर आपका दो हज़ार तीन सौ साठ करोड़ पैंसठ करोड़ के आसपास। नेट नेट जो इनकी खरीदारी वो छः सोलह हज़ार छः सौ करोड़ के आसपास की नेट नेट खरीदारी है। अगर हम DIS के भी नेट नेट खरीदारी देख लेते हैं तो यहाँ पे सात हज़ार नौ सौ नब्बे करोड़, यानी खरीदारी अच्छी है। FIS और DIS दोनों खरीदारी के साथ आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए तीस मिनट का कैंडल है, आपको दिखाई देगा कि बिल्कुल देखिए जो वी रिकवरी होना चाहिए ना, वी रिकवरी तो नहीं देखने वाला, लेकिन यू रिकवरी इसमें दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो वन आवर्स के चार्ट पे देखिए, वन आवर्स के चार्ट पे अब हम क्या करते हुए दिखाई दे सकते हैं।
अक्सर होता क्या है कि इतनी बड़ी जब कैंडल बन जाती है तो उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग के चांस भी बनते हैं, अगर इसने ऊपर की साइड ब्रेक नहीं किया है, ठीक है, इसने आपका 25,400 को ब्रेक नहीं किया है, ठीक है, लेकिन अब इसका जो सपोर्ट है ना वो आपका 25,300। आप मार्केट के अंदर कब तक सेफ हो? गैप डाउन तो ओपनिंग नहीं देखने को मिलेगी, ऐसा नहीं लगता है कि गैप डाउन देखने को मिलेगी। इसका रीज़न मैं आपको बता सकता हूँ। निफ्टी के अंदर अगर आप देखो तो बजाज फाइनेंस, बजाज फिनसर्व, फिर आपका देखिए बजाज ग्रुप का ग्रुप का आपका बजाज ऑटो, ठीक है, और फिर आपका देखिए जो आईपीओ आने वाला है वो भी बजाज ग्रुप का है, ठीक है, बजाज हाउसिंग फाइनेंस। और सबको पता है यार, मतलब अच्छा खासा ओपन हो सकता है ऊपर की साइड, ठीक है। और आईपीओ जब लिस्ट होते हैं आप सभी को पता होगा 10 बजे के आसपास लिस्ट होते हैं, ठीक है। मार्केट आपका 9:15 पे आपका ओपन हो जाता है, तो एक गैप है उन सब के अंदर। लेकिन लिस्ट अच्छा होगा, एक गुना भी हो सकता है, दो गुना भी हो सकता है। मुझे तो नहीं मिला भाई, मैंने अप्लाई किया था, आपको मिला है तो आप मुझे कमेंट करके बताइए। अच्छा कंपनी है, बढ़िया कंपनी है, ठीक है, लॉन्ग टर्म के लिए भी मुझे अच्छी लगती है। अब यहाँ पे अपन समझते हैं, अब गैप डाउन तो नहीं होगा, लेकिन अगर ये 400 के ऊपर निकलता है तो अच्छी तेज़ी देखने को मिलेगी। बाकी लास्ट में जब आपका 12 बजे के आसपास, 1 बजे के आसपास या 2 बजे के आसपास कुछ ऐसा नेगेटिव होता है या नेगेटिव आपके चांस मिलते हैं, तो ये 25,300 वाला जो प्राइस है इसके नीचे जब निकलेगा, जब भी हमको यहाँ पे सेलिंग करने का मौका मिलेगा, जो कि आपका 100 से लेके 150 पॉइंटों के आसपास देखने को मिल सकता है। लेकिन सेलिंग का जब प्लान हमको करना है तो 25,300 के नीचे ही करना है, उसके पहले नहीं करना है। उसके पहले अगर आप करते हो तो फिर आप ये समझिए कि कहीं ना कहीं आप ट्रैप होने के चांस आपके ज़्यादा हो सकते हैं। ऊपर रजिस्टेंट तो देखिए मुझे ऐसा लगता है कि 25,500 भी निकलेगा, 25,600 तक बाज़ार ऊपर की साइड जा सकता है। थोड़ा नेगेटिव मुझे कम दिखाई दे रहा है, ठीक है। अगर आप देखो चार्ट को, अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो चार्ट का पैटर्न बहुत अच्छे है, ठीक है। चार्ट का पैटर्न बहुत अच्छा है, डब्लू पैटर्न भी बनाया है, फिर उसके बाद सस्टेन कर रहा है। अब नीचे हमको बाइंग का सपोर्ट कहाँ है? अगर ये आपका 25,300 को ब्रेक कर देता है तो वही बाइंग का सपोर्ट कहाँ पे है? तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसका बॉक्स बनाएंगे और बॉक्स हम इसके हाई से नहीं लेंगे, हम यहाँ से लेंगे, ठीक है। अब इस बॉक्स का हम रेंज निकालेंगे, उसका रेंज देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे निकालते हैं। ये आपका रेंज, ठीक है। अब इस बॉक्स का हम यहाँ पे कितना आ रहा है टोटल 520, ठीक है। तो हम इसको ले लेते हैं इसका हाफ यहाँ पे, जो कि ऑलमोस्ट आपका बनेगा 260। अब 260 पे आपका कौन सा प्राइस बनना है, ये वाला, ठीक है। यानी अब जो हमारा सपोर्ट है, अगर ये नीचे आ भी जाता है ना, सेलिंग आ जाता है, तो फिर आप ये समझिए कि अब आपको जो सपोर्ट मिलेगा ना नीचे, वो पच्चीस हज़ार सत्तर, ठीक है, पच्चीस हज़ार सत्तर का आपको यहाँ पर सपोर्ट है। अगर ये इसको ब्रेक करेगा, ठीक है, कोई बात नहीं, ये आपका सेलिंग का पूरा प्राइस है। लेकिन फिर प्रॉफिट बुकिंग करना है या फिर आपको नया बाइंग करना है तो ये वाला ये प्राइस आपका पच्चीस हज़ार सत्तर का हमारा यहाँ पे एक सपोर्ट है, अच्छा सपोर्ट है, और यहाँ पे ये हमारा बाइंग प्राइस भी है, ठीक है। तो यहाँ पे हम बाइंग करके चल सकते हैं इस प्राइस के आसपास। इसके ऊपर निकलता है तो तेज़ी देखने को लगी, और नीचे तो मैंने आपको बता दिया पच्चीस हज़ार तीन सौ अगर ये ब्रेक करता है तो आपका ऑलमोस्ट सौ से लेके डेढ़ सौ पॉइंट और डेढ़ सौ से ऊपर दे दे तो कम से कम आपका पच्चीस हज़ार सत्तर तक जा सकता है, जो कि आपका एक सपोर्ट वाला प्राइस है। बाकी वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Telegram चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसको जाके आप सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको Demat Account Open करना है तो उसके लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।